दोस्तों, मेथी का इस्तेमाल अमूमन किचन में मसालों के रूप में किया जाता है। मेथी के पौधे में जो हरी पत्तियां होती हैं उसकी सब्जी खूब पसंद से खाई जाती है। वहीं पराठों में भी इसका उपयोग किया जाता है। मेथी के बीज स्वाद में कड़वे होते हैं, लेकिन यह स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होती है। मेथी का औषधीय उपयोग भी होता है। मेथी में विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व जैसे iron, magnesium, calcium, potassium, sodium, phosphorus, zinc, carotene, folic acid के अलावा विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी भी पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें फाइबर, प्रोटीन, स्टार्च, शुगर और फॉस्फोरिक एसिड भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके कारण यह कई रोगों का इलाज है। यही वजह है कि इसका सेवन अक्सर लोग निरोगी रहने के लिए करते हैं। मेथी का पत्तियों के अलावा पाउडर और इसके दाने के रूप में भी खूब सेवन होता है। दोस्तों, मेथी खाना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इसके सभी बेनिफिट्स को जान लेते हैं। नंबर वन, मेथी दाना का पानी पीने से आपके शरीर में जो खराब कोलेस्ट्रॉल है वह बाहर निकल जाता है और अच्छा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है। मेथी दाना का पानी केवल एक महीने तक नियमित रूप से सेवन किया जाए तो शरीर में एच डी एल यानी अच्छा कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगता है और काफी फायदा पहुंचाता है। नंबर टू, जिन लोगों को अनपच व कब्ज की परेशानी है उन्हें मेथी का पानी पीने की आदत डाल लेनी चाहिए। मेथी में मौजूद पाचक एंजाइम अग्नाशय को अधिक क्रियाशील बना देते हैं। इससे पाचन क्रिया अच्छी होती है। इसमें फाइबर काफी मात्रा में होता है जो आपके पाचन को बेहतर बनाता है। नंबर थ्री, मेथी दाना में म्यूसिलेज नाम का एक तत्व पाया जाता है। वह आपको सर्दी खांसी होने पर आराम पहुंचाता है। इसके लिए आप एक चम्मच मेथी दाना को एक कप पानी में उबालें और जब पानी आधा रह जाए तब उसे छानकर पी लें। नंबर फोर, सुबह सुबह खाली पेट में अगर मेथी दाना का पानी पिया जाए तो इससे शुगर कंट्रोल करने में काफी मदद मिलती है। मेथी ब्लड में मौजूद ग्लूकोज लेवल को कम करता है। नंबर फाइव, वजन कंट्रोल करने के लिए आपको हर सुबह मेथी दाने के पानी का सेवन करना चाहिए। इसके लिए रात में कुछ मेथी दाना को पानी में भिगोकर छोड़ देना है, फिर उस पानी को सुबह खाली पेट पी लें और साथ में मेथी दाना भी खा लें। मेथी में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जिसे खाने से पेट भरा भरा लगता है और भूख कम लगती है। नंबर सिक्स, मेथी में डियोसजेनिन नामक तत्व होता है जिसके कारण यह आंतों के कैंसर से बचाव करता है। मेथी दाने का पानी और साथ में मेथी दाने का सेवन यदि नियमित रूप से किया जाए तो आंतों के कैंसर की समस्या का भी नहीं होगी। नंबर सेवन, किडनी की समस्या से जूझ रहे मरीजों को डॉक्टर सलाह देते हैं कि वह एक महीना इसका पानी पिएं। इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो किडनी के लिए फायदेमंद होते हैं। नंबर एट, मेथी हृदय यानी हार्ट के लिए भी काफी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें जो हाइपोकोलेस्ट्रॉलेमिक होता है, जो कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल रहता है, जिससे हृदय मजबूत बनता है। इसके सेवन से रक्त संचार भी अच्छा होता है। नंबर नाइन, मेथी स्किन के लिए काफी फायदेमंद होता है। इस पानी को पीने से स्किन एलर्जी की समस्या खत्म हो जाती है, साथ ही कील मुन्हासों की भी समस्या दूर होती है। इसमें एंटी एजिंग गुण भी होते हैं, साथ ही यह स्किन की मॉइस्चराइजिंग करता है और स्किन के हीलिंग में भी मदद करता है। और लास्ट है नंबर टेन, मेथी से बालों का झड़ना रोका जा सकता है। इसके लिए एक दो चम्मच मेथी के दानों को रात भर के लिए भिगो दें। इसे सुबह पीसकर बालों की जड़ों में लगाएं। एक घंटे बाद बालों को धो लें। ऐसा हफ्ते में दो से तीन बार करें, बालों का गिरना बंद हो जाएगा, साथ ही वे चमकदार भी हो जाएंगे।
तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.